नमस्कार दोस्तों, R C N job news channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आप देख रहे हैं दैनिक रोजगार mukhya samachar. आज हम बात करेंगे आज की महत्वपूर्ण खबरों के बारे में, तो आप सभी वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाइएगा, जिससे आपको इसी प्रकार की जानकारी समय समय पर मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। पहली खबर एस एस सी के संशोधित भर्ती परीक्षा कैलेंडर को लेकर है। एस एस सी के द्वारा संशोधित भर्ती परीक्षा कैलेंडर किस महीने किस तारीख तक जारी किया जाएगा, इसके संबंध में अभ्यर्थियों ने कई बार जानकारी मांगी है। आज मैं आपको बताऊंगा कि संशोधित भर्ती परीक्षा कैलेंडर किस तारीख तक जारी होगा। Lockdown की वजह से एस एस सी को सी जी एल दो हज़ार उन्नीस के पहले चरण की परीक्षा को बीच में ही रोकना पड़ा था। परीक्षा सोलह से बीस मार्च दो हज़ार बीस तक होनी थी। इस वजह से तीस मार्च दो हज़ार बीस को प्रस्तावित जूनियर इंजीनियर दो हज़ार उन्नीस के पहले पेपर की परीक्षा तो प्रभावित हुई, साथ ही साथ पाँच मई से सात मई दो हज़ार बीस तक प्रस्तावित stenographer grade C and D दो हज़ार उन्नीस की भर्ती परीक्षा तथा सी जी एल दो हज़ार अठारह की स्किल टेस्ट पर भी इसका असर पड़ा है। आपको बता दें, Lockdown के दौर में बहुत सी भर्ती परीक्षाएं प्रभावित हुई हैं, चाहे एस एस सी की हो या किसी आयोग या किसी बोर्ड की हो। आपको बता दें कि एस एस सी के द्वारा तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से लेकर मार्च दो हज़ार इक्कीस तक होने वाली भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर जारी किया गया था, जिसे Lockdown की वजह से अब संशोधित करना पड़ेगा। अब सवाल उठता है, और जिसके संबंध में कई अभ्यर्थियों ने जानकारी मांगी है कि संशोधित भर्ती परीक्षा कैलेंडर कब तक जारी होगा। तो जो जानकारी मुझे प्राप्त हुई है कि तीन मई दो हज़ार बीस के बाद एस एस सी में एक अहम बैठक होगी और जो भी भर्ती परीक्षाएं प्रस्तावित थीं और जो प्रभावित हुई हैं उनके संबंध में निर्णय लिया जाएगा कि किस महीने किस तारीख को परीक्षा का आयोजन किया जाए। सोलह मई दो हज़ार बीस तक एस एस सी का विचार है कि संशोधित भर्ती परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया जाए। लेकिन एक जानकारी मैं आपको और देना चाहता हूं। आपको मैं बताना चाहता हूं कि तीन मई दो हज़ार बीस को Lockdown हो सकता है कि आठ दस दिनों के लिए समाप्त किया जाए, उसके बाद फिर Lockdown कर दिया जाए। आठ दस दिनों के बीच यह देखा जाएगा कि जो कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या है वह बढ़ रही है या घट रही है। अगर बढ़ेगी तो Lockdown की अवधि बढ़ाकर दस जून या पंद्रह जून तक किया जा सकता है। अगर नहीं बढ़ती है तो सोलह मई दो हज़ार बीस तक एस एस सी के द्वारा संशोधित भर्ती परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा। तो आप सभी धैर्य बनाए रखें, आपको समय समय पर इस चैनल के माध्यम से जानकारी मिलती रहेगी। दूसरी खबर उच्चतम न्यायालय की है। उच्चतम न्यायालय ने क्रीमी लेयर सिद्धांत को लेकर एक महत्वपूर्ण टिप्पणी की है।
उच्चतम न्यायालय की संविधान पीठ ने कहा कि सरकार एस सी एस टी आरक्षण में भी क्रीमी लेयर सिद्धांत लागू करे। जो आरक्षण का लाभ लेकर आगे बढ़ या धनी हो चुकी हैं उन्हें शाश्वत रूप से आरक्षण देना जारी नहीं रखा जा सकता। इस वर्ग की वजह से जरूरतमंद गरीब तक आरक्षण नहीं पहुंच पा रहा है। तो यह बहुत महत्वपूर्ण टिप्पणी है। देखिए, जिसे आरक्षण की ज़रूरत है उसे आरक्षण मिलना चाहिए, जिसे आरक्षण की ज़रूरत नहीं है उसे आरक्षण नहीं मिलना चाहिए। मेरा कहने का तात्पर्य यही है। और आपको बता दें, पीठ ने कहा कि आरक्षित वर्ग में ही इसे लेकर बेचैनी है कि सत्तर वर्षों से आरक्षण का फायदा धनिक वर्ग ही समेट रहा है। हम इससे सहमत है कि सरकार का यह कर्तव्य है कि वह इसकी समीक्षा करे। इससे पूर्व दो हज़ार अठारह में जस्टिस दीपक मिश्रा संविधान पीठ जरनैल सिंह के फैसले में ये टिप्पणियां कर चुका है। तो जो उच्चतम न्यायालय का कोई भी निर्णय होता है या कोई भी टिप्पणी होती है बहुत ही महत्वपूर्ण होती है और इसके संबंध में आप सभी को जानकारी होना चाहिए। और जो भी टिप्पणियां होती हैं अगर आप उसको सुनेंगे तो कुछ ना कुछ आपको सीख जरूर मिलेगी। तीसरी खबर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी के एक महत्वपूर्ण निर्देश को लेकर है, जो कि अफसरों को दिया गया है और रोजगार से संबंधित है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लॉकडाउन हटने के बाद रोजगार के अवसर पैदा करने व अर्थव्यवस्था को मजबूती देने की दिशा में काम शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा है कि पंद्रह लाख लोगों को रोजगार दिलाने के लिए तीन से छः महीने में ठोस कार्य योजना बनाई जाए। इसके लिए विभाग अपनी अपनी कार्य योजना एक हफ्ते में पेश करे। साथ ही साथ मुख्यमंत्री ने एक महत्वपूर्ण बात कही है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि मोबाइल रिपेयरिंग के संबंध में भी प्रशिक्षण दिलाकर रोजगार सृजित किया जा सकता है। उन्होंने polytechnic, science lab, I T I आज के सहयोग से प्रशिक्षण दिए जाने की बात कही है। उन्होंने लॉकडाउन के बाद युवाओं को लोन मेला और रोजगार मेला लगाकर रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। तो सवाल उठता है, क्या यूपी में पंद्रह लाख रोजगार सृजित हो पाएगा? सबसे बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब आपको देना है। चौथी खबर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से टी जी टी और प्रवक्ता के पद पर चुने गए आठ सौ से अधिक चयनित शिक्षकों का प्लेसमेंट फंस गया है। चयन बोर्ड की ओर से इन पदों का परिणाम जनवरी के बाद घोषित किया गया। रिजल्ट जारी होने के बाद कोरोना का प्रकोप बढ़ने के बाद चयनित शिक्षकों को प्लेसमेंट नहीं मिल पाया। चौबीस मार्च दो हज़ार बीस से लॉकडाउन लागू होने के बाद चयन बोर्ड की ओर से टी जी टी एवं प्रवक्ता दो हज़ार सोलह के लिए चल रहा साक्षात्कार रोक दिया गया था। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से टी जी टी दो हज़ार ग्यारह एवं प्रवक्ता दो हज़ार ग्यारह के साक्षात्कार के बाद रिजल्ट फरवरी से मार्च में घोषित किया गया। इसमें दो हज़ार ग्यारह टी जी टी कला, अंग्रेजी, संगीत, शारीरिक शिक्षा, सामाजिक विज्ञान, गणित, उर्दू, गृह विज्ञान, वाणिज्य एवं कृषि विषय के परिणाम में आठ सौ चौहत्तर पदों का अंतिम चयन पूरा हो गया।
इन शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने से पहले कोरोना के चलते लॉकडाउन लागू हो जाने से प्लेसमेंट ठप हो गया है। अब सवाल उठता है कि इनको प्लेसमेंट कब मिलेगा। तो जो जानकारी मिली है कि जब लॉकडाउन की अवधि समाप्त होगी तीन मई दो हज़ार बीस के बाद, उसके बाद उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड इस पर महत्वपूर्ण डिसीजन लेगा और आगे इनका प्लेसमेंट कराया जाएगा। लेकिन अभी चयनितों को इंतजार करना पड़ेगा, ऐसा उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का कहना है। पांचवी खबर यूपी पीसीएस दो हज़ार बीस को लेकर है। यूपी पीसीएस दो हज़ार बीस का नोटिफिकेशन इक्कीस अप्रैल दो हज़ार बीस को जारी किया गया और इक्कीस अप्रैल दो हज़ार बीस से आवेदन प्रक्रिया शुरू हुई। महज तीन दिनों के अंदर यानी कि तेईस अप्रैल दो हज़ार बीस शाम पाँच बजे तक पैंसठ हज़ार अभ्यर्थियों ने पंजीकरण करा लिया, जबकि पच्चीस हज़ार फार्म भरकर सबमिट भी कर दिए हैं। आज की जो स्थिति है कि बहत्तर हज़ार अभ्यर्थियों ने पंजीकरण करा लिया है और अट्ठाईस हज़ार अभ्यर्थियों ने फार्म भरकर सबमिट कर दिया है। वहीं अड़तीस हज़ार अभ्यर्थियों ने फीस भी जमा कर दी है। सवाल उठता है कि लॉकडाउन के दौर में इतने आवेदन आ रहे हैं तो क्या लॉकडाउन का पालन नहीं किया जा रहा है, या पीसीएस दो हज़ार बीस की परीक्षा को लेकर अभ्यर्थियों के अंदर उत्साह है, जबकि पदों की संख्या इतनी भी ज़्यादा नहीं है कि बहुत खुश होने की ज़रूरत है। मात्र दो सौ पदों पर विज्ञापन जारी हुआ है, जबकि अभ्यर्थी सोच रहे थे कम से कम सात सौ आठ सौ पदों पर विज्ञापन जारी होगा। इधर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सचिव जगदीश का कहना है कि अभ्यर्थियों में P C S, A C F, R F O दो हज़ार बीस की परीक्षा को लेकर काफ़ी उत्साह है। यही कारण है कि वह तेजी से आवेदन कर रहे हैं। आपको बता दें, जिस तरह से आवेदन प्रक्रिया चल रही है और जिस तरह से आवेदन प्राप्त हो रहे हैं, उसे देखते हुए यूपी पीसीएस दो हज़ार बीस में अब की बार साढ़े पाँच लाख से साढ़े छः लाख के बीच आवेदन प्राप्त होंगे। इससे कम आवेदन प्राप्त नहीं होंगे और साढ़े चार लाख से ऊपर अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल होंगे। आप इसे देख लीजिएगा। फिलहाल आप सभी अपनी तैयारी बनाए रखें और जमकर तैयारी करें, क्योंकि पदों की संख्या कम है, अधिकतम बढ़ के पाँच सौ तिरपन या चौवन तक जा सकती है। तो अगर आप तैयारी बनाए रखेंगे तो आप कंपटीशन कर सकते हैं, क्योंकि अब की बार कंपटीशन तगड़ा होने वाला है। लॉकडाउन का दौर है, सब अपने घर में बैठ के जमकर तैयारी कर रहे हैं, तो आप भी जमकर तैयारी करें जिससे आपका सिलेक्शन हो सके। छठवीं खबर R R B N T P C exam date दो हज़ार उन्नीस को लेकर है। R R B N T P C exam date की घोषणा कब होगी, परीक्षा का आयोजन किस महीने में किया जाएगा, इसके संबंध में इस चैनल के माध्यम से आपको बहुत पहले ही जानकारी दी गई है और जो इस चैनल के माध्यम से आपको बताया गया है वही बातें आज के समाचार पत्रों में छपी हुई हैं। मेरे द्वारा आपको बताया गया था कि अक्टूबर के पहले परीक्षा का आयोजन नहीं होगा, जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक जा सकता है। चैनल पर वीडियो अपलोड है, आप उसे देख सकते हैं। आप जब भी वीडियो देखें तो पूरा देखा करें और बातों को सुनें और समझने का प्रयास करें। आज के समाचार पत्रों में लिखा हुआ है कि रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से ली जाने वाली एन टी पी सी के विभिन्न पदों की परीक्षा में शामिल होने वाले लाखों युवाओं को अभी लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। बीते वर्ष ही लाखों की संख्या में एन टी पी सी के विभिन्न पदों के लिए आवेदन किए गए थे, लेकिन लॉकडाउन की वजह से रेलवे बोर्ड अब तक परीक्षा संचालित करने वाली एजेंसी का चयन ही नहीं कर सका है। आर आर बी प्रयागराज के अफसरों का कहना है कि एजेंसी के चयन के बाद ही परीक्षा संबंधित आगे की कार्रवाई होगी। इस बीच बड़ी संख्या में प्रतियोगियों की ओर से आर आर बी दफ्तर पर फोन और ईमेल के माध्यम से परीक्षा तिथि के बारे में जानकारी मांगने का सिलसिला जारी है। तो आप सभी प्रतियोगी छात्रों को मेरे द्वारा बहुत पहले ही बता दिया गया था कि परीक्षा का आयोजन कब होगा। परीक्षा का आयोजन अक्टूबर के पहले किसी भी कीमत पर नहीं होगा और जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक जा सकता है। एजेंसी के चयन की प्रक्रिया पुनः जून के अंत या जुलाई माह से शुरू होगी और कम से कम एजेंसी के चयन में एक माह का वक्त लगेगा। एजेंसी का चयन हो जाने के बाद एजेंसी को परीक्षा के आयोजन में कम से कम सात सप्ताह का वक्त चाहिए, उसके बाद ही आपकी परीक्षा का आयोजन होगा। तो आप सोच सकते हैं कि कितना समय लगने वाला है। आगे कोई जानकारी होगी तो इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाएगी।